बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जी, आज हम बनाएंगे sponge cake. तो ये हम बिल्कुल होममेड बनाएंगे मतलब घर के अंदर तैयार करेंगे। आपको इसके लिए कोई बेकरी की या किसी ओवन की ज़रूरत नहीं है। तो आपके पास घर में कोई भी चीज़ मौजूद हो, आप उसके अंदर बेहतरीन बना सकते हैं। ये आप इसके अंदर आपको और भी बताऊंगा आप इसके अंदर क्या ऐड कर सकते हैं। सादा बनाना चाहें वो भी बन जाएगा। तो इंशाअल्लाह ताला ये बहुत अच्छा केक आपका घर में बनेगा। इसके लिए हमें चार एग चाहिए। ये देखें, चार एग चाहिए और एग को आपने अच्छी तरीके से बीट कर लेना है, अच्छे तरीके से। ये आप ये समझें कि यहाँ पे जितने आपके एग के फ्लफ़ी वगैरह बन जाएगी ना तो उतना ही केक आपका अच्छा बनेगा। आपने इसको अच्छी तरह से एग को डाल के बीट करना है और इसको बाकी चीज़ें आपको मैं बता देता हूँ। टोटल जो रेसिपी है इसकी, जो आप घर के अंदर बना सकते हैं, आप इसी तरीके से आप cup केक बना सकते हैं, आप फ्रूट केक बना सकते हैं, तो आप सारी चीज़ें इससे तैयार कर सकते हैं। रेसिपी यही होती है, मैं आपको बता देता हूँ। इसके अंदर अब आपने चीनी ऐड करनी है। अच्छा, चीनी जो है वो आपने पीस लेनी है, बारीक बिल्कुल पाउडर होना चाहिए आपका। आइसिंग sugar यूज़ करना चाहें तो वो भी आप कर सकती हैं। अच्छा, इसको आपने थोड़ा थोड़ा डालते जाना है और मिक्स करते जाना है। आपने बीटर से ही इसको बीट करते जाना है ताकि ये जो है वो फ्लफ़ी बन जाए, बिल्कुल फ्लफ़ी बन जाए। और इसको आपने साथ साथ चीनी ऐड करते जाना है। जैसे ही आप चीनी सारी डाल लेंगे तो इसके अंदर आपने meda डालना है। ये देखें इसको, ये देखें हमारा ये गाढ़ा होता जा रहा है। तो ये जैसे ही बेहतरीन चीज़ बनेगी, आपने घर के अंदर बनानी है, आपको किसी चीज़ की ज़रूरत नहीं है। आप घर के अंदर प्रेशर कुकर में बना लें, पतीले में बना लें, कोई नॉन स्टिक पैन पड़ा है उसके अंदर बना लें, आपके घर के अंदर केक बनेगा और बेहतरीन चीज़ बनेगी इंशाअल्लाह ताला।
जी, अब हम इसके अंदर meda ऐड करेंगे। अच्छा, meda आपने चीनी के बराबर लेना है। जितनी चीनी होगी उतना ही आपका meda होगा। यानी कि अगर एक cup चीनी है तो एक cup ही meda होगा, आपका बेहतरीन स्पंज बनेगा। ये देखें, इसको ऐसे ही अच्छे तरीके से आपने मिक्स कर लेना है। और ये याद रखें, इसको आपने ग्राइंडर में नहीं डालना, आपने ग्राइंडर में डाल के इसको मिक्स नहीं करना, आपका केक ख़राब हो जाएगा। आपने इसको हाथ के साथ ही बेहतरीन तरीके से आराम आराम से आपने करना है। तो ये देखें, ये बेहतरीन आपका जो है वो माया तैयार हो गया है। ये चेक करें ज़रा। अच्छा, इसके अंदर आपने हाफ़ tea spoon, मैंने आपको टी स्पून का पूरा एक लेक्चर पढ़ाया हुआ है, टेबल स्पून का, टी स्पून का, मेजरमेंट का पूरा मैंने आपको एक दिया हुआ है। हाफ़ tea spoon आपने इसके अंदर baking powder डालना है और हाफ़ tea spoon ही आपने इसके अंदर vanilla essence डालनी है। ये देखें, ठीक है जी। इसको भी आपने डाल के अच्छे तरीके से मिक्स कर देना है। ये देखें, बिल्कुल अच्छे तरीके से ये हमारा बिल्कुल तैयार हो गया। ये चेक करें, बेहतरीन आपने इसको बेहतरीन तरीके से मिक्स करके आराम आराम से मिक्स करना है। इसके अंदर आपने वो ग्राइंडर नहीं चलाना, कोई भी चीज़ इसके अंदर इस्तेमाल नहीं करनी। आप घर के अंदर बीटर के साथ इसको अच्छे तरीके से केक बना सकते हैं। इसके अंदर आप फ्रूट ऐड करना चाहें वो हो सकता है, आप कोई बिस्किट डालना चाहें वो हो सकते हैं, चॉकलेट डालना चाहें तो जो भी आप मतलब इसके अंदर ऐड करना चाहें वो आप ऐड कर सकते हैं। आप इसके अंदर कोई पाइनएप्पल डालना चाहें, कोई फ्रूट डालना चाहें तो आपका ये चीज़ जो है वो बेहतरीन यहाँ पे आप ऐड कर सकते हैं। अच्छा, उसको डालने का तरीका ये होता है कि अगर आपने कोई बिस्किट डालना है उसको तोड़ देना है पहले थोड़ा सा तोड़ के उसको जो खुश्क meda होता है उसके अंदर हल्का सा मैश कर लेना है ताकि वो जो चीज़ है वो जुड़े ना, इकट्ठी ना हो। ठीक है जी। और उसको डाल के तो इसके अंदर मिक्स कर देना है, वो आपका अलहदा अलहदा हर बाइट के अंदर आ जाएगा।
वो एक जगह पे इकट्ठा नहीं होगा। ठीक है जी, आप इसके अंदर बॉल में डाल लें, किसी भी बॉल के अंदर, उसके अंदर बटर पेपर रखना है वो भी बेहतर हो जाएगा। तो ऑयल लगा के उसको रख दें। अच्छा, ये आपने पतीला ले लें, कोई प्रेशर कुकर ले लें, कोई भी चीज़ ले लें, उसके अंदर नमक डाल लें, रेत डाल लें, कोई भी चीज़ डाल के उसके अंदर अगर स्टैंड आपके पास मौजूद है तो स्टैंड ले लें, उसके नीचे रख के आपने जो भी बॉल में जिसमें भी डाला हुआ है आप उसके अंदर इसको रख दें। तो ये आपने तकरीबन जो है पैंतालीस से पचास मिनट तक आपने इसको रख देना है और बिल्कुल बंद कर देना है, क्योंकि मेरे पास नॉन स्टिक है तो इसमें डाल दिया है। ये देखें, ये मेरे पास पैंतालीस से पचास मिनट बाद ये तैयार हो गया। ये इसको आपने किसी स्टिक के साथ, किसी छुरी के साथ आपने इसको चेक कर लेना है। जब छुरी आप अंदर डालेंगे तो आपका केक इसके साथ लगना नहीं चाहिए, तो समझें कि आपका केक रेडी हो गया हुआ है। ये देखें, ये बिल्कुल इसके साथ नहीं लगेगा, तो समझें केक रेडी हो गया हुआ है। इसको मैं काट के दिखा देता हूँ आपको। ये चेक करें, इसकी बैक भी चेक करें। ये देखें, नीचे से बिल्कुल ब्राउन और बहुत अच्छी लुक आई है, बहुत खूबसूरत है। ये चेक करें, ये मैं आपको काट के चेक करा देता हूँ। जी, ये देखें, ये चेक करें, बिल्कुल फ्लफी और बहुत ही मज़े का केक है। इस तरह अपने घर में बनाएं, अपने बच्चों को दें। इसी तरह आप कप केक बना सकते हैं, फ्रूट केक बना सकते हैं। ये देखें, इंशाअल्लाह ताला बहुत अच्छी चीज़ है। इसके अंदर आप, मैंने पहले भी बताया, फ्रूट भी इस्तेमाल कर सकते हैं आप, कोई भी मुरब्बा जात इस्तेमाल कर सकते हैं, तो आप चॉकलेट इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आप अच्छा, एक और चीज़ आपको बता दूं कि अगर आपने चॉकलेटी केक बनाना है, स्पंज बनाना है, तो आप यहाँ पे ही, जहाँ पे आपने इसके अंदर vanilla एसिड और baking powder ऐड किया है, तो वहाँ पे आप इसके अंदर कोको पाउडर या चोको पाउडर जो भी आपको मिलता है वो आप इसके अंदर ऐड कर सकते हैं, तो वो आपका चॉकलेटी केक तैयार हो जाएगा, आपका यहीं पे वो रेडी हो जाएगा। ये देखें, बहुत अच्छी लुक है, बहुत अच्छा केक है। इंशाअल्लाह ताला आप घर में बना सकते हैं, बेहतरीन चीज़ होगी। आप अपना ख़्याल रखें। अगर अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके बताएं कैसा है। बहुत शुक्रिया, अपना ख़्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।